हलो फ्रेंड तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और मैं हूँ आपका दोस्त अनिल देओ और आज मैं बात करूँगा कि आखिर इंकम कितने परकार के होते हैं और इसमें से कौन सा इंकम आपको गरीब बनाता है और कौन सा इंकम आपको अमीर बनाता है तो मैं भी रिच परसन बन जाओंगा लेकिन यह बहुत ही गलत धारना है मेरे दोस्त क्योंकि अगर आपको इस बात की जानकारी नहीं है कि दुनिया में कितने परकार के इंकम है और कौन इंकम आपको गरीब बनाता है और कौन सा इंकम आपको अमीर बनाता है तो आप पूरे लाइफ फाइनेंसियल करेंगे तो चली हम लोग देखते हैं कि आखिर कौन सा इंकम ने बिल गेट्स को उतना अमीर बना दिया और हम लोग को आज तक गरीब रखा हुआ है तो मेरे दोस्त दुनिया में मेलनी तीन तरह के इंकम होते हैं लेकिन हमें अक्सर एकोनोमिक्स के बुक में दो तरह की इंकम बताया जाता है और भी डिफरेंट टाइपस ओफ इंकम के बारे में हमको बताया जाता है जैसे डाइरेक्ट इंकम और इंडाइरेक्ट इंकम और इ की discussion को तो मेरे दोस्त income का जो सबसे पहला टाइप है जिसके लिए हम लोग काम करते हैं जिसके लिए सारे ordinary लोग काम करते हैं वो है earned income earned income का मतलब होता है कि आप office गए किसी दूसरे के लिए काम किये और महीने के अंत में आपको salary मिला उसके लिए आपको काम करना पड़ा तो इस परकार की income को कहते हैं earned income और मेरे दोस्त जो इनसान इस income पर depend होता है वो पूरे life struggle करता है तो मेरे दोस्त मैं यह कोसिस करूंगा कि आप यहां न रहें बलकि अपने आपको earned income से अगले income की और ले जाने का कोसिस करें जो कि मैं अभी बताने वाला हूं तो मेरे दोस्त जो दूसरा income है वह हमारा passive income जी हां सबसे beautiful अगर को वैसा income हो गया तो मेरे दोस्त यह passive income का जो जेनरल मीनिंग होता है वह होता एक वैसा income जो real estate business से आता है अब आप यह पूछेंगे कि real estate का बिजनेस क्या होता है तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि real estate business का मतलब होता है कि land and building का business जो land और building का business होता है उसको कहते है real estate business तो अब आप यह पूछेंगे तो फिर passive income क्या होता है तो passive income का मतलब होता है कि अगर आप एक बड़ा building बनाते हैं उसे mall बना देते हैं कोई mall बना करके उसको आप रेंट पे लगा देते हैं सारा रूम अगर आप रेंट पे लगाते हैं तो वहां से आपको income आते रहेगा उसके लिए फिर कोई काम नहीं करना पड़ेगा एक बार अगर आप building बना दिए उसमें बड़ा mall बना दिए तो वहां आपको रेंट आते रहेगा तो इसी income को हम लोग कहते हैं passive income और यह जो बिजनेस है building और land का इसको कहते हैं real estate business मेरे दोस्त जो तीसरा income है उसका नाम है portfolio income तो मेरे दोस्ति जो portfolio income है यहीं वह income है जिसने बिल गेट्स वारेन वफेड कार्लोस स्लीम इन सबों को दुनिया का सबस्वामीर आदमी बना कर रख दिया तो मेरे दोस्त अब आप यह पूछेंगे कि यह portfolio income क्या होता है आखिर यह income आता कहां से है तो मैं आपको बताना च income है तब आप यह पुछें कि stocks or bond क्या होता है यार ते stocks का मतलब होता है मेरे दोस्त सेयर और सेयर का मतलब तो अब आप जान ही गया होंगे share market यह share market में पैसा invest कर देते हैं फिर वह पैसा आपका वहाँ जाकर काम करता है और जैसे जैसे बिजनेस grow करता है उसी परकार आपका पैसा भी grow करता है और फिर आपको वह पैसा dividend के रूप में यानि कि profit के रूप में आपको मिलता है कहने का मतलब ही है कि यह portfolio income ऐसा income है जो Bill Gates जो Warren Buffet जो Jeff Vajos को दुनिया का सबस्वामीर आदमी बना कर रख दिया तो तो मेरे दोस्त आप कमेंट करके जरूर बताइए कि आप अपने life में कौन सा income source चाहते हैं, आप अपने life में कौन सा income source को लाना चाहते हैं, जिससे आपका life change हो सके, तो ये कबार मैं फिर से summarize कर देना चाहूंगा तीनो income का नाम, तो मेरे दोस्त मैंने जो आपको पहला income का ना पैसिव इंकम का मतलब जो real estate business से आता है, जिसके लिए हमें काम ना करना पड़े, उसी को कहते हैं पैसिव इंकम, और मेरे दोस्त जो सबसे last है, वह है portfolio income, portfolio income का मतलब होता है, stocks या bond से कमाया गया पैसा, stocks का मतलब ये होता है share market, या और भी ऐसे जगह, जहां पे आपको केव portfolio और passive income की और जरूर ले जाएगा, तो मेरे दोस्त हमारे या वीडियो देखने के लिए, और हमारे साथ बने रहने के लिए, आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, और अगले वीडियो तक के लिए, good bye and take care, और मेरे दोस्त इस वीडियो को share करना मत भूलिएगा, ताकि आपके ही जैसे और भी कितने लोग हैं, जो इन तीनों income को नहीं जानते हैं, तो उनका भी आख खोल सके, वो भी अपने earned income को पैसी और portfolio income में बदल सके, तो मेरे दोस्त इस वीडियो को share करना न भूले,